Hello anime fans, welcome to Manhwa Prime. ये है रिवेंज सीकर सीरीज का एक और नया एपिसोड। Now let's begin. Episode की स्टार्टिंग देखते हैं। मिंग अभी भी वर्ल्ड हेवन रिलेम के अंदर है। बहुत सारे कल्टीवेटर मिंग से लड़ने के लिए आए हैं। मिंग ने उनसे फाइट करने के लिए फायर गॉड की पावर को अनलीश किया है। मिंग के ऐसा करते ही उस जगह का माहौल पूरी तरह से बदल जाता है। कल्टीवेटर्स जो कि मिंग के सामने इतनी बुरी तरह से अकड़ रहे थे, वो सब के सब मिंग के इस ट्रांसफॉर्मेशन को देखकर बहुत बुरी तरह डर जाते हैं। मिंग बुरी तरह से उन सभी कल्टीवेटर्स के ऊपर फ्लेम थ्रोअर मारने लगता है और काफी तेजी से उन सभी को जला के मारने लगता है। इसी सब में काफी सारे कल्टीवेटर मर जाते हैं। जो कल्टीवेटर बचते हैं वो जल्दी से अपने टोकन का यूज करके वहां से टेलीपोर्ट कर जाते हैं और वहां से भाग जाते हैं। उन सभी के वहां से जाने के बाद में मिंग वापस से अपने ओरिजिनल फॉर्म में आता है। मिंग बहुत बुरी तरह से थक गया है। मिंग जैसे ही अपने ओरिजिनल फॉर्म में आता है वो ज़मीन पे आता है और फिर बैठ जाता है, बुरी तरह से खांसने लगता है और फिर कहता है, बिल्कुल सही टाइम पर ये सारे कल्टीवेटर यहाँ से चले गए। अगर यहाँ पर थोड़ी देर और रुकते तो इस फाइट के अंदर मैं हार सकता था। मेरी पूरी एनर्जी पूरी तरह से खत्म हो चुकी थी। मैं इतना ज़्यादा थक चुका हूँ, अब मेरे से खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा। इसी समय स्वॉर्ड मिंग के पास में आती है और उसे बहुत खुशी से कहने लगती है, मास्टर आज तो बहुत ही मजा आ गया। बहुत टाइम के बाद में मैंने अपनी पावर को पूरी तरह से यूज़ किया है। बहुत टाइम के बाद में इतने सारे कल्टीवेटर मारने को मिले हैं। बिबिंग कहती है, हो सकता है खतरा अभी तक खत्म नहीं हुआ है। इन सारे कल्टीवेटर्स को देखा था, ये सारे कल्टीवेटर अलग अलग ग्रुप से बिलोंग करते हैं। इतने सारे ग्रुप्स के लोगों ने अपने अपने कल्टीवेटर्स को मास्टर से फाइट करने के लिए भेजा था। मास्टर ने काफ़ी सारे कल्टीवेटर्स को मार दिया है। इसका मतलब वो सभी ग्रुप जिनसे वो कल्टीवेटर बिलोंग करते होंगे वो सब के सब मास्टर से बहुत ज़्यादा नाराज़ होंगे। मास्टर ने डायनेस्टी की बहुत सारे फोर्सेस को नाराज़ कर दिया है। मिंग कहता है, तो फिर क्या हुआ, इससे मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता है, कोई भी नाराज़ हो जाए मुझे मतलब नहीं है। वो सारे के सारे मुझसे फाइट करने के लिए आए थे, मैं किसी से फाइट करने के लिए नहीं गया। और अटैक्स भी उनकी तरफ से पहले शुरू हुए थे, ना कि मेरी तरफ से। और वैसे भी एक तरह से मैं इस डायनेस्टी का दामाद हूँ। यहाँ पर किसी में भी हिम्मत नहीं है कि सामने से मुझ पर अटैक कर दे। उन सभी को अगर मुझ पर अटैक करना है तो इसी तरह से सीक्रेटली करना होगा, ओपनली तो कोई भी मुझे छू भी नहीं सकता है। मिंग कितना कहता ही है कि तभी उसके सामने एक बहुत तेज लाइट चमकती है। लाइटें कम होने पर पता पड़ता है सामने की तरफ एक बड़ा तिलिस्म बनाई गिरा है जिसके ऊपर लिखा हुआ है, जी मिंग तुमने पाँच सौ छियासी कल्टीवेटर्स को मार दिया है, इसी वजह से एक टेस्टर के रूप में तुम क्वालिफाई कर गए हो। मिंग को उस बड़ी चीज़ के ऊपर क्या लिखा है वो कुछ भी समझ में नहीं आता है। मिंग इस बारे में बिबिंग और स्वॉर्ड से पूछता है, ये सब क्या है? बिबिंग कहती है, मेरे को भी इसके बारे में कुछ ज़्यादा नहीं पता है, मैंने बस इतना सुना है वर्चुअल वर्ल्ड के अंदर अगर कुछ नियमों को ट्रिगर किया जाए तब उस टाइम पर जिसने उन नियमों को ट्रिगर किया है उसे टेस्टर की जॉब मिल सकती है, वो एक टेस्टर बन सकता है। मिंग कहता है, सुनने में तो थोड़ा ठीक ठाक सा लग रहा है, वैसे ये टेस्टर होता क्या है और इससे बनने से होगा क्या? बिबिंग कहती है, बिबिंग को भी इस बारे में कुछ भी नहीं पता है, बहुत एंशिएंट टाइम से किसी को भी टेस्टर बनने का मौका नहीं मिला है। एंशिएंट हेवन के कोलैप्स होने के बाद में बहुत कम ऐसे लोग हैं जो कि टेस्टर बन पाए, मुझे इसके बारे में कुछ भी नहीं पता।
इसके बाद में मिंग लगातार उस बड़े तिलिस्मन को देखने लगता है। उस तिलिस्मन के अंदर से वापस से लाइटिंग होने लगती है। वो अजीब से नीले रंग की फ्लेम्स में चमकने लगता है। उसी लाइट के साथ में मिंग वहाँ से टेलीपोर्ट हो जाता है और किसी अजीब से खाली जगह पहुंच जाता है। मिंग जब इधर उधर दिखता है तब उसे दिखाई देता है वहाँ पे जो भी चीज़ें हैं जैसे थोड़े बहुत बादल वगैरह दिखाई दे रहे हैं वो सब एकदम रुके हुए से हैं। ये सब देख के मिंग कहता है, ये मैं कहाँ गया? देखने से ऐसा लग रहा है मैं किसी जगह पर टेलीपोर्ट हो गया हूँ जहाँ पे टाइम रुक गया है। इसी समय मिंग के सामने एक जिन जैसा कुछ आ जाता है जो कि हेवन ऑफ विल है, यानी कि हिंदी में हेवन की इच्छा। हम विल के साथ में आगे बढ़ते हैं। तो हेवन ऑफ विल मिंग के सामने आते ही कहता है, मैं हेवन ऑफ विल तुम्हारा इस जगह पर स्वागत करता हूँ, तुम एक नए टेस्टर हो। मिंग चौंकते हुए उस विल से कहता है, ऐसा कैसे हो सकता है, हेवन का भी कोई विल है? Will of heaven कहता है, ऐसा क्यों नहीं हो सकता, हेवन की भी कोई इच्छा हो सकती है, हेवन भी एक बिग कोर वर्ल्ड है, इसके अंदर भी इच्छा है उसी तरह से प्रोसेस होती है जैसे बाकी वर्ल्ड में। मिंग कहता है, नहीं ऐसा नहीं है, हेवन बाकी वर्ल्ड से अलग है। विल कहता है, बिग कोर वर्ल्ड ये एक स्पेशल कोर होता है जो कि बाकी वर्ल्ड्स को आपस में कनेक्ट करता है। ये जो बड़े बड़े वर्ल्ड है ये आपस में एक दूसरे में कम्युनिकेट में रहते हैं, जिनकी वजह से ये कम्युनिकेट में रहते हैं उसे कहते हैं यूनाइटेड ग्रेट कोर वर्ल्ड। ये सब सुनने के बाद में मिंग उस विल से पूछता है, मुझे बताओ तुम मुझे यहाँ पर क्यों लेके आए हो और ये टेस्टर क्या चीज़ होता है? विल कहता है, टेस्टर एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अपॉर्चुनिटी है जिसे एक्सेप्ट करने के बाद में तुम ह्यूमंस में से सबसे ज़्यादा ताकतवर बन जाओगे। टेस्टर की ट्रायल प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा लंबी होती है। इसके अंदर martial guru, martial dominator, martial supreme, martial saint और मार्शल गॉड, ये पांच स्टेजेस हैं। मिंग कहता है, ये बताओ जब मैं इस ट्रायल को शुरू करूंगा तब उसके बाद मैं इसे छोड़ के जा सकता हूँ, यानी कि इस जगह से बाहर निकल सकता हूँ। इस सब में किसी तरह की रोक टोक तो नहीं है? विल कहता है, नहीं कोई रोक टोक नहीं है, तुम जब चाहो तब यहाँ से जा सकते हो और जब चाहो तब टेस्टर बनने के ट्रायल को एक्सेप्ट कर सकते हो। मिंग कहता है, मुझे एक चीज़ बताओ, तुमने भी कहा था इस टेस्टर को बनने के बाद में मैं ह्यूमंस के बीच में सबसे ज़्यादा ताकतवर बन जाऊंगा, तो इसके अंदर तुम्हारा क्या फ़ायदा है? और मुझसे पहले भी बहुत सारे लोग टेस्टर बनने की कोशिश किए होंगे, उन्हें भी इसके लिए क्वालिफाई किया हो गया होगा, उनके साथ में क्या हुआ, क्या वो इतने ताकतवर बन पाए? विल कहता है, नहीं उनके साथ में कुछ भी नहीं हुआ, उन सभी को ट्रायल टेस्ट के लिए क्वालिफाई तो किया गया लेकिन उनमें से एक भी पास नहीं हो पाया, सबके सब फेल हो गए। अब तुम्हें मौका दिया जा रहा है क्योंकि तुम्हारे पास में एक मिशन है, तुम्हारे कंधों पर मानव सभ्यता को बहुत आगे तक ले जाने की जिम्मेदारी है जो कि तुम्हें पूरी करनी होगी। मिंग कहता है, हाँ तुम ठीक कह रहे हो, इस टाइम पर मानव सभ्यता के अंदर काफ़ी सारी गलत चीज़ें फैली हुई है जो कि उन्होंने खुद नहीं बनाई है, लेकिन तुम जो कह रहे हो, जिस जिम्मेदारी की तुम बात कर रहे हो, मैं खुद को इतना काबिल नहीं समझता हूँ कि उस जिम्मेदारी को अपने ऊपर ले सकूँ। मैं केवल मार्शल आर्ट का एक नॉर्मल सा वॉरियर हूँ। आपको क्या लगता है मेरे अंदर क्या इतनी योग्यता है कि मैं इतनी बड़ी जिम्मेदारी को अपने ऊपर ले सकूँ?
विल कहता है, ये किसी ना किसी को तो करना ही होगा। अभी ह्यूमंस के अंदर जितने भी हैं उन सभी में से बहुत ही कम ऐसे लोग हैं जिनके पास में इतनी क्वालिफिकेशन है कि वो टेस्टर बन सकें और इस ट्रायल को दे सकें, लेकिन उनमें से भी बहुत कम ऐसे होते हैं जो कि इस ट्रायल को एक्सेप्ट करते हैं। तुम्हें इस ट्रायल को एक्सेप्ट करना होगा। बहुत सारे तो ऐसे भी लोग होते हैं जो कि इस ट्रायल के काबिल नहीं है। तुम हो, तुम्हें मौका दिया जा रहा है ह्यूमंस को बचाने का। तुम्हें तो आगे बढ़कर इस जिम्मेदारी को अपने ऊपर लेना चाहिए। अगर ह्यूमंस ही खुद को बचाने की कोशिश नहीं करेंगे, वो खुद के लोगों की जिम्मेदारी को अपने ऊपर नहीं लेंगे, तो उन्हें बचाएगा कौन? क्या ये सही है कि ह्यूमंस हमेशा किसी दूसरे से उम्मीद करें उन्हें बचाने की? एक टाइम पर जू युआन कॉन्टिनेंट के अंदर सबसे ताकतवर ह्यूमन थे और उनकी पावर लगातार बढ़ती जा रही थी। इसी पावर को रोकने के लिए जू युआन कॉन्टिनेंट के ऊपर हेवन डिस्ट्रॉइंग एरे डिप्लॉय कर दिया गया। जिस सुनकर मिंग कहता है, मेरे को शुरुआत से बताओ क्या हुआ था। विल कहता है, ठीक है, मैं तुम्हें शुरुआत से सब कुछ बताता हूँ। एंशिएंट कॉन्टिनेंट्स के अंदर ह्यूमंस की पावर काफ़ी ज़्यादा थी। वो काफ़ी अच्छी तरह से खुद की पावर से ग्रो कर रहे थे। वो केवल अपनी ग्लोरी के लिए आपस में कम्पीट करते थे। उस टाइम पर ह्यूमंस की पावर बहुत ज़्यादा कम नहीं थी और ना ही बहुत ज़्यादा थी, वो मिडिल में एग्जिस्ट करते थे। लेकिन बाकियों को ह्यूमंस से बहुत ज़्यादा जलन होती थी। उनको ह्यूमंस के स्ट्रेंथ से नहीं, ह्यूमंस की पोटेंशियल से डर लगता था। उस टाइम से ही ह्यूमन आपस में कुछ छोटी छोटी सिविलाइजेशन बनाते थे, जैसे Buddhism, shamanism, immortality, martial art. इन सभी छोटी सिविलाइजेशन के अंदर इन्फानाइट एक्सपेंडिशन था। ये सभी पूरे इन्फानाइट तक एक्सपेंड हो सकते थे और साथ में पोटेंशियल तो बहुत अच्छा था ही। और यहीं पर थोड़ी गड़बड़ हो गई। कुछ बड़े वर्ल्ड्स को ह्यूमंस के इस पोटेंशियल के बारे में पता चल गया। उन्हें समझ में आ गया कि ये जल्दी उनसे भी आगे निकल जाएंगे। इसलिए उन्होंने डिसाइड किया कि वो ह्यूमंस को अभी ख़त्म कर देंगे ताकि बाद में किसी भी तरह की परेशानी ना हो। जब ह्यूमंस को इस बारे में पता चला तब उन्होंने काफ़ी लंबे टाइम तक सोचा कि क्या किया जा सकता है। ये मैटर बहुत ज़्यादा अर्जेंट था, लेकिन उस टाइम पर ह्यूमंस को कुछ समझ नहीं आया कि वो क्या कर सकते हैं, क्योंकि उनकी पावर अभी भी इतनी ज़्यादा नहीं बढ़ी थी कि वो उन हाई वर्ल्ड के लोगों से फाइट कर सकें। हाई वर्ल्ड की वो पावर जो कि उन पर अटैक करने वाली थी, उनकी पावर्स उस टाइम पर ह्यूमन से बहुत ज़्यादा थी और ये बात ह्यूमंस अच्छी तरह से जानते थे। इसीलिए ह्यूमंस के अंदर जो सबसे ज़्यादा ताकतवर थे उन्होंने अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस करके डिवाइन आर्टिफैक्ट कोलैप्सिव क्लॉक को एक्टिवेट किया, जिससे ओरिजिन कॉन्टिनेंट के अंदर बहुत सारे टाइम स्पेस बन गए। इसी वजह से ह्यूमंस पूरी तरह से आइसोलेटेड हो गए। उनके पास में एक ऐसा सुरक्षा कवच आ गया जिसके बाद में बाकी के पावरफुल वर्ल्ड के कोई भी पावर उनके ऊपर अटैक नहीं कर पाई। उनके लिए ह्यूमंस को हराना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो गया। इसी सब में ह्यूमंस को टाइम मिल गया। ह्यूमंस ने डिसाइड किया कि जो टाइम उनको मिला है वो उसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो करेंगे।
ये सब सुन के मिंग कहता है, अभी आपने कहा था जुन युआन कॉन्टिनेंट पूरी तरह से नष्ट हो गया, और अब आप कह रहे हैं जुन युआन कॉन्टिनेंट के ऊपर जो ह्यूमंस रहते थे उन्होंने खुद को पूरी तरह से आइसोलेट कर लिया। ये दोनों बातें तो आपस में बिल्कुल मैच ही नहीं कर रही है। विल कहता है जो सबसे ताकतवर ह्यूमंस थे उन्होंने जुन युआन कॉन्टिनेंट को कई सारे टुकड़ों में स्प्लिट कर दिया था, लेकिन अब धीरे धीरे जुन युआन कॉन्टिनेंट वापस से पास आ रहा है, वो वापस से अपने केंद्र की तरफ बढ़ रहा है। अब ज़्यादा से ज़्यादा दस हज़ार सालों के अंदर जुन युआन कॉन्टिनेंट वापस से बन जाएगा, वो वापस से पूरी दुनिया के अंदर दिखाई देने लगेगा और इसके बाद में ही उन आइसोलेटेड ह्यूमंस का सामना बाकी के सबसे होगा जो कि उनका इंतजार कर रहे हैं। अगर इस टाइम तक ह्यूमंस ने खुद को इतना काबिल नहीं बनाया कि वो उनका सामना कर सके तो ये एक एंड होगा। ये सुनकर मिंग काफी डर जाता है और डरते हुए कहता है, बाकी के कितने ताकतवर है, मुझे बताओ तब क्या होगा जब बुद्धिज्म, इमोर्टल कल्टीवेशन कोई भी जो बाकी की रेसेस है उनका सामना नहीं कर पाएगा। मिंग के इसी क्वेश्चन के साथ में इस सीरीज का ये एपिसोड खत्म हो जाता है। Thank you for watching.